तो नमस्कार आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में रियर में टू प्रो और सवामी के रेड्मी सिक्स नोट प्रो की बात करने वाले हैं हम इसमें की दोनों के बीच में कितना बड़ा कंपरेजन होगा तावमी का Redmi Note 6 Pro भारत में कब लोन चोगा भी इसकी कोई डेट फिक्स नहीं हुई है मगर Redmi 2 Pro आपको 11 तारिक को फिलिपकार्ट पर फर्स्ट सेल होने जा रही है जो आप फिलिपकार्ट पर से फायदा उटा सकते हैं साथ में इसकी कीमत 13,990 रुपे चार जीवी 64 जीवी वेरियंट की है आप इसको पा सकते हैं मात्र 9,990 रुपे में और वह भी 10% कैस बैक गारंटी के साथ आप इस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा हम पूरी डिटेल आपको बताने वाले हैं तो हम इसका कंपेर करने वाले हैं आज सावमी के रेडमी नोट 6 प्रो से रियर मी 2 प्रो ने आपके रेडमी नोट 5 प्रो को बीट कर दिया है मोटरोला के वन पावर को बीट कर दिया है और साथ में नोक्या के 6.1 प्लस को भी बीट कर दिया है अब compare करना बाकी रह गया है Xiaomi के Redmi Note 6 Pro के बारे में के साथ क्योंकि ये mobile भी भारत में launch नहीं हुआ है अभी हो जाएगा मगर हम कुछ specifications दोनों mobile के आपको बता देते हैं हम देखते हैं कि क्या Realme 2 Pro Redmi Note 6 Pro को भी बीट कर पाएगा या नहीं कर पाएगा तो सबसे पहली बात हम Realme 2 Pro की बता देते हैं कि ये आपका Android 8.1 Oreo पर चलता है जबकि आपका Xiaomi का Note 6 Pro मादर Android 8.0 वर्जिन पर दिखाई देगा वो ही पुराना GPU 509 का आपको इसमें फिर मिलेगा और 636 का Snapdragon आपको Note 6 Pro में Redmi Note 5 Pro वाला ही मिलने वाला है जबकि Realme 2 में 660 का Snapdragon चिपसेट मिलने वाला है और GPU 512 का मिलने वाला है जिस पर आप बहुत अच्छी तरीके से गेम भी खेल सकते हैं बिना किसी रुकावट के तो ये तो थी कुछ software संब्दिब बाते इसमें हम network की बात करते हैं तो दोनों mobile में 2G band 3G, 4G, LT दोनों को support करता है SIM slot की बात करते हैं तो दो SIM card आपका Realme 2 Pro में आ जाते हैं और साथ में आपको एक SD card भी डालने को मिल जाता है जबकि Note 6 Pro में ऐसा नहीं है या तो दो SIM card चलेगे या फिर आपका एक SIM card और आपका एक SD card चलेगा अब हम बात कर लेते हैं इसके variant की कौन कौन से variant है इसमें देखे 4GB और 6GB RAM में आपको 64GB internal memory मिलती है जिन की कीमत मैं आपको बता देता हूं कि 4GB 64GB variant में देखा जाए तो 13,990 रुपे की कीमत rear me 2 pro की है जबकि Xiaomi की कीमत 15,700 रुपे की है यहां पर भी difference नजर आ रहा है अब हम बात करते हैं rear me 2 pro के powerful variant की जो 8GB, 108GB internal memory वाला है तो यह Xiaomi में नहीं मिलता जो इसकी कीमत 17,990 रुपे है अब हम बात करते हैं कि दोनों mobile के अंदर USB OTG नहीं है मात rear me 2 pro के अंदर है Micro USB का दोनों mobile में यूज़ कर सकते हो JSV port दोनों mobile में है और बात करते हैं headphone jack के तो 3.5 mm jack दोनों mobile में है infrared और FM rear me 2 pro में आपको नहीं देखने को मिलेगा Bluetooth दोनों mobile में देखने को मिलेगे Wi-Fi GPS दोनों mobile में देखने को मिलेगे Skin color की बात करते हैं तो OS 5.2 पर rear me 2 pro आपको मिल जाएगा और resolution की बात करते हैं तो resolution में 1080 by 2340 pixels resolution आपको rear me 2 pro में देखने को मिल जाएगी जबकि Xiaomi में 1080 by 2100 something कुछ है यानि किससे कम है और rear me 2 में 409 ppi पर काम करते हैं यानि कि एक इंच में 409 pixel आपको screen पर देखने को मिलेगे जो बहुत अच्छी quality बहुत अच्छी clarity बहुत अच्छा रंग आपको screen पर देखने को मिल जाएगा साथ में हम बात करते हैं ये इसके display की तो 6.3 inch का rear me 2 pro का display है और जबकि Xiaomi note 6 pro का display है मातर 3.24 का ये display में भी rear me 2 pro आगे निकल गया है अब हम बात करते हैं इसके battery backup की तो battery backup में rear me 2 pro बीट हुआ है Xiaomi के note 6 pro से क्योंकि rear me 2 pro का battery मातर 3500 mAh की है जो non removable है और Xiaomi note 6 pro की battery 4000 mAh की है तो यहाँ पर Xiaomi ने rear me 2 को बीट जरूर किया है मगर और functions में rear me 2 pro Xiaomi से आगे है अब बात करते हैं camera की camera देखें Xiaomi का camera बहुत अच्छा होता है 20 megapixel का camera है Xiaomi का पलस 5 megapixel का rear camera है जो 1.4 aperture पर कारिये करता है और front camera 20 megapixel का है जबकि rear me 2 pro का camera 16 megapixel पलस 2 megapixel का है जो 1.7 और 2.4 पर aperture पर कारिये करता है जबकि front camera भी 16 megapixel का है जो 2.0 aperture पर काम करता है दोनों कैमरे की quality है अपनी अपनी 19-20 का अंतर है 19 rear me 2 pro का है और 20 शामी का है तो कैमरे ज्यादा अंतर नहीं है अच्छा कैमरा है रियर मी 2 pro का इस range के अंदर ज्यादा difference देखने को नहीं मिलता साथ में आपको इसमें आपको ब्यूटी आपको फोटो ब्यूटी करने हैं तो इसके भी ओप्षन आपको दे रखा हैं इसमें अब हम बात कर लेते हैं साउंड की तो साउंड किलियर्टी दोनों मॉबैल्स के अंदर बहुत अच्छी है वेव MP3 डेंट्रोंस बहुत अच्छी आवाज सुनाई देती है जो लाउडली साउंड है आपको पसंद आएगा किसी तरह की कोई शिकायत आपको दोनों मॉबैल्स में नहीं मिलने वाली साथ में हम इसमें बात करते हैं आपके सेंसर की सेंसर आपका फिंगर सेंसर आपका सौमी नोट 6 प्रो में मिल जाएगा मगर सभी सेंसर आपके रियर मी टू प्रो में मिलेंगे फेस अनलोक सेंसर भी है लाइट सेंसर भी है फिंगर सेंसर भी है और अन्नी है जो भी सेंसर होते है सभी सेंसर रियर मी टू प्रो में आपको देखने को मिल जाएगे और कीमत मात्र 13,990 रुपे जबकि सौमी के 4G 64 GB वरिजन की किमत है मात्र 15,700 रुपे तो यहां पर भी डिफ्रेंस आपको देखने को मिल रहा है तो अब आप समझ गए होंगे कि किस में कितना है दम और कौन सा मोबैल आपको लेना चाहिए और हम आपको रियर्मी टू प्रो के बारे में एक और बात बता देते हैं रिलाइंस जियो की तरफ से यदि आप फिलिफ कार्ट पर से यह ग्यार है कि फर्स्ट सेल से आप लेते हैं और 10% क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड यदि HDFC का यूज़ करते हैं आप इसे खरीदने में तो 10% गारंटेड कैश बैक आपको मिल जाएगा तो यहां पर भी रियर्मी टू प्रो से आपको फाइदा मिल रहा है और प्रतियक तरीके से रियर्मी टू प्रो साउमी के नोट 6 प्रो को बीट कर रहा है आप सोफ्ट वेर संबंदी ले लिजे या हाड़ वेर संबंदी ले लिजे स्क्रीन को ले लिजे या आप स्नैप ड्रैगन चिप सेट को ले लिजे या सिम सलोट को ले लिजे बस को लाइक जरूर कर दीजेगा और नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको भी आप जरूर दबा दीजेगा यदि आप हमारे चैनल पर और भी बहुत सारी टैक संबंदित वीडियो देखना चाहते हैं तो दोस्तों हम आपको बता देते हैं कि सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री होता है आप सब्सक्राइब कर सकते हो यदि वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो और यदि आप चाहते है कि आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाए तो फ्री सब्सक्राइब होता है इसे सब्सक्राइब कर लीजे इसे आपको ही फायदा होने वाला है आपको सर्च कर करने की जरूरत नहीं किसी भी लेटेस्ट लॉंचिंग मॉबैल के बारे में आपको सभी वीडियो यहीं पर मिल जाएगी जैसे ही हम वीडियो डालते है ओटोमेटिक आपके मॉबैल पर पहुंच जाती है यह फायदा होता है सब्सक्राइब करने का और लाइक से हमें होसला मिलते हैं और घंटे का निशान दबाने से आपको सूचना मिल जाती है कि आपके मॉबैल पर कोई नए वीडियो अप्लोडिड हुई है तो बस इतना सा आपको काम करना हो यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर कर दीजेगा हम आपसे फिर मिलेंग पर तेजर सब्सक्राइब करना ना भोले धन्यवाद थेंकि वेरे मच हमारी वीडियो देखने के लिए